राधे राधे मेरी यूट्यूब फैमिली। अच्छा सबसे पहले ये बताइए, गन्ने का जूस पीना किस किस को पसंद है? मेरे घर में तो सभी को पीना पसंद है, लेकिन हाँ जब भी गन्ने के जूस की बात हमारे दिमाग में आती है ना, जब भी कभी जूस पीने का मन करता है तो सबसे पहले बाहर खड़ी हुई मार्केट वाली ठेलियाँ ही नज़र आती है है कि नहीं? हमें सभी को पता है कि सभी तरीके के जूस हम घर पे बना सकते हैं, केले का हो, आम का हो, किसी भी चीज़ का हो, लेकिन गन्ने का जूस पीने के लिए हमें नॉर्मली मार्केट में जाना ही होता है। तो चलिए दोस्तों, आज आपकी वो टेंशन भी ख़त्म कर देती हूँ, क्योंकि आज मेरी टेंशन ये ख़त्म हो चुकी है। गन्ने का जूस पीना मेरी सारी फैमिली को बहुत ही ज़्यादा पसंद है। भैया के खेत में ईख बो रहा था <laughs> मतलब गन्ने की बुआई चल रही थी और बीज आया था, बहुत ही अच्छे अच्छे गन्ने आए थे। तो वहाँ से मेरी सासू माँ तीन गन्ने उठा के लेके आ गई थी, मतलब बहुत अच्छे अच्छे से, उनमें बहुत ज़्यादा रस है। फिर मेरे हस्बैंड बोले चलिए इनका जूस निकालते हैं। मैं तो उनको मना ही कर रही थी कि नहीं निकलेगा, बोले नहीं निकलेगा, मैं निकाल के बताता हूँ चल। तो चलिए बढ़िया से फ्रेश से गन्ने ले लिए थे, इनको हमने पहले पानी में धो भी लिया था जितना हो सके। उसके बाद इसके ना हमने पीस बना लिए थे, मतलब जितना हम कवर कर सकते हैं, ऐसे कोई मतलब दो दो पोरी के, तीन तीन के या चार चार के, इस तरीके से इसके पीस बना लिए थे। और फिर ना इनको छील लिया था, छीलना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। नॉर्मली मार्केट में छीलते नहीं है, ऐसे ही कपड़ा सा फेर देते हैं, मतलब उनको ऐसे ही चमका सा देते हैं, लेकिन हम इनको बिल्कुल छील के बनाएंगे साफ़ सफाई हाइजेनिक तरीके से। पहले मैं आपको इसका रिजल्ट बता देती हूँ, मतलब जब इसको पिया था ना, यकीन मानिए बहुत ही ज़्यादा पीने में टेस्टी लग रहा था और बिल्कुल निखरा निखरा हमारा गन्ने का जूस घर पे ही बन के तैयार हुआ था। किस तरीके से बनाना है, कैसे बनाना है, पूरा प्रोसेस आपके साथ मैं शेयर करूँगी। और मुझे पता है आज के बाद आप भी इनको ईजिली बना सकते हो। तो गन्ने हमने यहाँ पे सारे छील लिए हैं। एक चीज़ और दिखा तो ये वाला गन्ना है ना, तीन गन्ने में से एक यही गन्ना ऐसा निकला था, जबकि बिल्कुल फ्रेश और शुद्ध गन्ने लेके आए थे। उनमें भी ये काना बोला जाता है, यानी ख़राब गन्ना निकल जाता है जिसके अंदर ना कीड़ाई वगैरह होती है। मार्केट में जब हम ठेली पे खड़े होकर जूस पीते हैं ना, वहाँ पे इसको निकालते नहीं है, पूरा का पूरा गन्ना मशीन के अंदर दे दिया जाता है, तो ये भी पिस जाता है उसमें। उनकी गलती नहीं है क्योंकि वो दिन भर यही काम करते हैं और हमें पता नहीं होता है, हम भी पी लेते हैं। चलिए, तो इस चीज़ का घर पे ही ध्यान रख सकते हैं, साफ़ सफाई का मार्केट में नहीं रखा जाता है। उसके बाद ये जो हमने गन्ने के पीस बनाए थे छीलने के बाद, ठीक है, इसके हमें छोटे छोटे पीस कट कर लेने हैं, बहुत ही आसानी से हो जाएंगे। देखिए कच कच की आवाज़ भी आपको आ रही होगी। नॉर्मली घर के चाकू से जिससे हम सब्जी वगैरह काटते हैं उन्हीं से ही ये सारा काम हो चुका है। तो तीन गन्ने थे यहाँ पर अच्छे से बढ़िया क्वालिटी के, और तीनों गन्नों को हमने छील के और यहाँ पे रख लिया है बास्केट में। और ये इसकी गांठें होती है, इसको नहीं डालना, ये बहुत हार्ड होती है, इससे हमें मतलब हमारा जूस निकलेगा नहीं, उल्टा भारी पड़ जाएगा। फिर हमने इनको धो लिया है, मार्केट में धोते नहीं है ना। उसके बाद आ चुके हैं हम सबसे ऊपर वाली छत पे, तो वहाँ पे हमने धनिया पुदीना ये छोटी छोटी चीज़ें ना घर पे लगा के रखते हैं, जैसे चटनी वगैरह में ज़रूरत होती है। तो बिल्कुल फ्रेश फ्रेश पुदीना भी हम यहाँ पे ले लेते हैं। तो आज ही गन्ने का जूस मेरे हस्बैंड बना रहे हैं तो मेरे बजाय हस्बैंड ही आपको नज़र आएँगे। पुदीना लेके आ गए हैं, दो हमने नींबू भी ले लिए हैं। उसके बाद हमने ये गन्ने के पीस इस फूड प्रोसीजर में डाल लिए हैं। अगर आपके पास फूड प्रोसीजर नहीं है ना तो आपके पास मिक्सी तो होती है ना, अब लगभग में सभी के पास होती है, उसमें भी ये काम किया जा सकता है। इसमें मैंने थोड़े ज़्यादा क्वांटिटी में डाल दिए थे हमने, मतलब तो हमारा काम जल्दी से हो गया था। मिक्सी का जार कुछ छोटा होता है तो उसमें थोड़ा सा टाइम लगता है। तो जैसे हमने ये फूड प्रोसीजर चला दिया है, थोड़ा थोड़ा करके गन्ने के पीस यहाँ पे हम डालते जा रहे हैं और इनमें नीचे कटिंग होती जा रही है। एकदम बारीक कटिंग हो जाएगी, जूस अलग हो जाएगा और जो इसका छिलका वगैरह होगा ना, जिसको खोई बोला जाता है, वो बिल्कुल एक साइड में हो जाएगा। तो देखिए घर पे इस जूस को बनाने में थोड़ा सा टाइम तो लग सकता है, टाइम की तो मैं बात नहीं करूँगी, लेकिन हाँ घर पे इतना अच्छा जूस बन सकता है कि आपको मार्केट में कभी भी नहीं मिलेगा। पीने में बहुत अच्छा लगेगा, कलर भी बहुत अच्छा आएगा और सबसे बड़ी बात है एकदम हाइजेनिक तरीके से बनेगा। अब आप ये भी बोलोगे कि अनीता हाइजेनिक हाइजेनिक करती रहती है। हाँ, ऐसा नहीं है कि हमने मार्केट की चीज़ें खाते हैं, खाते हैं, लेकिन जितना बच बच सके हम बचते हैं मार्केट की चीज़ों से, जितना हो सके हम घर पे ही खाते हैं। हो सकता है टेस्ट कम हो, लेकिन हमारी आंखों के आगे और हमारे हाथों से बनी चीज़ होती है ना, तो हमें तो वो अच्छी लगती है। उसके बाद हमने यहाँ पे आइस क्यूब डाल दिए हैं थोड़े से और इनको फिर से हमने चला दिया है करीब दो मिनट के लिए। तो ये हमारा बिल्कुल फ्रेश फ्रेश गन्ने का जूस बनके तैयार हो रहा है। हमें भी इंतज़ार है क्योंकि हम भी पहली बार ही बना रहे हैं, हम भी सोच रहे हैं कि देखते हैं कितना निकलता है, पीने में कैसा लगता है, वीडियो आपके साथ शेयर करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। तो अब बारी आती है इसको छानने की, और छानने के लिए हमें यहाँ पे ज़रूरत होगी बारीक से मखमल के कपड़े की। तो मेरे पास तो मखमल का या बारीक कोई कपड़ा नहीं था, मेरे दुपट्टे से अच्छा और कोई ऑप्शन था ही नहीं घर में। ये शिफॉन की चुन्नी है, मतलब शिफॉन का मेरा दुपट्टा है और एकदम साफ़ सुथरा है क्योंकि इसको मैं बहुत कम ओढ़ती हूँ। ओढ़ती होती तो आपको भी पता <laughs> लग जाता, आपको पता ही है। तो इसको हमने धो लिया था, वैसे धो के रखी हुई थी, फिर धो लिया था और इसमें हमने ये सारा मटेरियल डाल के और इसको थोड़ा सा टाइट करके निचोड़ दिया है। कभी-कभी लोग ये का जूस बनाते हैं ना, उसको भी निचोड़ते हैं, तो उसी तरीके से हमें ये निचोड़ देना है। तो हमने इसको तीन बार में करके सारा का सारा ही मतलब बना लिया था और तीन बार में करके इसको निचोड़ लिया है। आप देख सकते हैं जूस का कलर कितना अच्छा आया हुआ है, बहुत ही बढ़िया कलर है। और ये बचा हुआ इसका मटेरियल है, जितना भी इसका कूड़ा होता है ना जो निकलता है, खोई बोला जाता है। आप इसके लड्डू बना लीजिएगा, <laughs> मजाक कर रही हूँ। उसके बाद इसमें नींबू निचोड़ देते हैं। तो मैं अपने हस्बैंड से बोल रही थी कि जो पुदीना है उस इसमें डाल के इसको घुमा दो, मतलब पीस के डाल दो, अच्छा फ्लेवर आ जाएगा। बोले नहीं पुदीना ऐसे नहीं डालेंगे, इसमें थोड़ा बहुत ही डाल देते हैं और बस ऊपर से गार्निश ही करेंगे, तब ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो मेरे कहने पे इन्होंने थोड़ा सा पुदीना इस नींबू निचोड़ने वाली क्या होती है मशीन सी जो भी कुछ है ये, इसी में डाल दिया है और दो नींबू को यहाँ पे निचोड़ दिया है। तो ये लीजिए हमारा शुद्ध सात्विक, एकदम हाइजीनिक तरीके से बना हुआ गन्ने का जूस घर पे ही बन के तैयार हो चुका है। सबसे पहले आप गौर करिए इसके कलर पे, क्या आपको मार्केट में इतना अच्छा कलर मिलता है पीने में? नहीं मिलता है ना। थोड़ा ना वो ब्लैक ब्लैक सा हो जाता है क्योंकि वो छिलकों के साथ ही गन्ने को मशीन के अंदर पीस देते हैं। बिल्कुल वाइट वाइट हो रहा है ये, है ना, देखते ही मुंह में पानी आ रहा है। थोड़ा सा यहाँ पे चाट मसाला डाल देते हैं। मेरे पास ना काला नमक नहीं था, नहीं तो इसमें काला नमक डाला जाता है, बट चाट मसाले से भी बहुत ही अच्छा टेस्ट आया है। थोड़े से आइस क्यूब डाल दिए हैं और बाद में डाल दिया है इसमें हमने पुदीना की पत्तियों को और इसको मिक्स कर दिया है। तो है ना हमारा बहुत ही बढ़िया घर पर बहुत ही शुद्ध तरीके से बनाया हुआ ये गन्ने का जूस बनके तैयार हो चुका है। मेरे हस्बैंड बोले नहीं मैं इसको डेकोरेट करना चाहता हूँ, तो नींबू के स्लाइस को काट के इस पर लगा दिया है। और अब जा रहे हैं ये सबसे पहले भोग लगाने के लिए, क्योंकि कान्हा जी को दिए बिना तो कोई चीज़ खाई नहीं जाएगी और इंतज़ार हमें भी हो रहा है। लेकिन हाँ, एक गन्ने का जूस बनाने में यानी पाँच गिलास यहाँ पे जूस बना है, उसको बनाने में आप हालत देख सकते हैं घर की क्या हुई है। सबसे पहले जूस को पीते हैं, उसके बाद हम साफ सफाई कर लेंगे। तो मैं अपने हस्बैंड से पूछ रही थी कि कैसा बना है, तो वो बता रहे थे कि वास्तव में बहुत ही ज़्यादा अच्छा बना हुआ है। अभी पीने वाले तीन सदस्य और भी रह रहे हैं, मतलब सासू माँ हैं, बच्चे हैं। तो मैंने बोला चलिए मैं आपके साथ इसके ग्ला-, इसी गिलास में से शेयर कर लेती हूँ, क्योंकि काफ़ी बड़ा गिलास था और बाकी का जूस उठा के रख दिया है, क्योंकि बच्चे आज खेत में ना ईख की बुआई करवा रहे हैं, आके दोपहर में पी लेंगे। तो वास्तव में ना दोस्तों बहुत ही अच्छा बना है। मैं तो आज के बाद ये गन्ने का जूस अपने घर में ही बनाने वाली हूँ। आज पता लग चुका है किस किस तरीके से बनना है। आप भी अपने घर में बनाइए और कमेंट करके ज़रूर बताइए कैसा बना।